देश में कोरोना की नई एवं दूसरी लहर सुनामी के जैसे फैल रहा है। उल्टियाँ, पेट दर्द, बदन दर्द, नर्वस सिस्टम का खराब होना इस नए स्ट्रेन के लक्षण हैं। सरकार इससे बचने के लिए हर बार सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क का उपयोग, भीड़ भाड़ में जाने से बचने, स्कूल जाने से बचने, शिक्षा, शादी, यहाँ तक कि मातम में तीस से पचास उससे ज़्यादा लोगों के शामिल होने पर पाबंदी लगा रखी है। पर मज़े की बात यह है कि कोरोना भी शिक्षा, शादी समारोह और कामगारों के वजह से ही फैलता है। पर यदि आप किसी चुनावी रैली में शामिल होते हैं तो कोरोना यहाँ नहीं आती, क्योंकि शायद यहाँ की हवा कोरोना से ज़्यादा खतरनाक होती है। अगर आप मास्क लगाएं, अकेले गाड़ी में बैठे कहीं जा रहे हैं तो आपका चालान कटेगा, मगर चुनावी रैली में एक ही गाड़ी पे बिना मास्क के भले ही पूरा गांव बसा ले, चालान कटना तो दूर, उल्टा आपको सैल्यूट मारा जाएगा, आपका भव्य स्वागत किया जाएगा, आपके नाम के जयकारे लगेंगे। बंगाल में तो कोरोना ने दम तोड़ दिया है, हो सकता है चुनाव के बाद फिर से जीवित हो जाए। इसलिए भाइयों और बहनों, चिंता न करें, एक बार चुनाव हो जाने दें, फिर पूर्ण Lockdown लगा के पुनः हम सब मिलके कोरोना से लड़ेंगे। पर कोरोना से अगर बच भी जाएं तो एक दिन ये Sound Pollution मार डालेगा। डिजिटल इंडिया में हम लैपटॉप और मोबाइल पे पढ़ाई तो कर लेते हैं, लेकिन माइक से निकलने वाले साउंड हमें पढ़ने नहीं देते हैं। ऐसे में हम करें तो करें क्या? कुछ न करें, पढ़ना लिखना छोड़ दे, कहीं आना जाना छोड़ दे, शादी में जाना छोड़ दे, स्कूल जाना छोड़ दे, मातम में जाना छोड़ दे, मगर रैली में ज़रूर जाएं, क्योंकि ऐसी रैलियां एंटी कोरोना होती है। कोरोना ऐसी रैलियों में दबके मर जाएगा, पर आपको कुछ नहीं होगा। दोस्तों, अगर आप कोरोना से जुड़े जीके के बारे में जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। कोरोना से बच गए तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।